Hello investor, welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं paradeep phosphates limited के शेयर्स के बारे में, जिसमें हम कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, कंपनी के फंडामेंटल्स क्या हैं, और यदि आप इस स्टॉक को, इस स्टॉक में निवेश करते हैं तो आपको आने वाले समय में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, इन सभी बातों पर हम चर्चा करने वाले हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जो भी वीडियोस हम लोग अपलोड करते हैं फ्यूचर में कोई भी वीडियोस आपसे मिस ना हो, और इसी तरह से आप लर्न भी करते रहें और साथ-साथ अर्न भी करते रहें। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट आता है, कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 1981 में। कंपनी भारत में नॉन यूरिया फर्टिलाइज़र मैन्युफैक्चरर है। कंपनी कई प्रकार के फर्टिलाइज़र्स का निर्माण करती है, जैसे N P K ten, N P K twelve and N P twenty, hydrofluorosilicic acid. अब कंपनी के अगर हम इतिहास की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी का पूरा हिस्ट्री है ये। तो कंपनी 1981 में इनकॉर्पोरेट हुई थी as a joint venture between Indian government and Republic of Nauru to set up facilities for manufacturing di ammonium phosphates D A P at Paradip Orissa in 1993। Republic of Nauru ने भारत सरकार में अपनी इक्विटी यानी हिस्सेदारी को विनिवेश किया था, यानी कि डिस इन्वेस्टमेंट किया था, और paradeep phosphates limited भारत सरकार द्वारा पूर्ण स्वामित्व वाली एक पीएसयू कंपनी बन गई। इसके बाद फैब 2002 में फैब 2002 में भारत सरकार ने जुआरी मैरोक लिमिटेड में 74% स्टेक का विनिवेश किया और मैरोक फॉस्फेरियस के बीच 50-50 का ज्वाइंट वेंचर किया। जुआरी मैरोक फॉस्फेरस लिमिटेड की पारादीप फॉस्फेरस में 80.45% की हिस्सेदारी है और बाकी का जो रेस्ट है 19.55 भारत सरकार के पास है। सेकंड पॉइंट आता है, थर्ड पॉइंट आता है leading fertiliser company. Company non urea and di ammonium di ammonium phosphates में सेल्स वॉल्यूम के अकॉर्डिंग, जो भी इनका सेल्स वॉल्यूम है उसके अकॉर्डिंग सेकंड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर्स है। कंपनी के प्रोडक्ट फर्टिलाइज़र जय किसान, नवरत्ना और नवरत्ना के नाम से आते हैं। फोर्थ पॉइंट आता है कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़, जिसमें कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ कैपेसिटी है वो पारादीप उड़ीसा में है। माफ़ करिएगा, जो भी इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है वो लोकेटेड है पारादीप उड़ीसा में। इसमें से एक डीएपी और NPK production facilities, sulphuric acid production plant और फॉस्फोरिक एसिड प्रोडक्शन प्लांट शामिल हैं। ये फैसिलिटीज़ करीब one lakh twenty thousand metric ton, sixty five thousand metric ton and fifty five thousand metric ton, इसके साथ साथ thirty five thousand metric ton phosphate rock, phosphoric acid, sulphur और एमओपी तक स्टोर कर सकती है। कंपनी के पास पारादीप उड़ीसा में रॉ मटेरियल को स्टोर करने की सुविधा भी है, जिसमें वो किसी भी समय एक लाख बीस हज़ार ton phosphate rock, sixty five thousand ton phosphoric acid solution and fifty five thousand ton sulphur, forty five thousand ton sulphuric acid, forty thousand ton of liquid ammonia and thirty five thousand ton MOP store कर सकती है, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा बिग पॉजिटिव पॉइंट है किसी भी कंपनी के लिए। इसके साथ साथ कंपनी का जो पांचवा पॉइंट आता है कैपेक्स। वर्तमान में कंपनी अपने डीएपी और एनपीके प्रोडक्शन को एनुअली 1.5 मीट्रिक टन से बढ़ाकर 1.8 मीट्रिक टन करने की प्रक्रिया में है, जिसमें मई 2022 तक पूरा करने की उम्मीद भी है। यानी कि अभी जो मंथ चल रहा है जुलाई, तो यानी कि अब तक तो पूरा भी हो चुका होगा। इसकी कोई भी अपडेट मेरे पास अभी तक तो नहीं है, यदि आपके पास हो तो प्लीज़ एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट ड्रॉप करके बता दीजिएगा। ये एक न्यू फॉस्फोरिक एसिड को फिर से निकालने का इरादा रखता है। प्रोडक्शन प्लांट अपने फॉस्फोरिक एसिड की एनुअल प्रोडक्शन को एक लाख सोलह हज़ार टन से बढ़ाकर एक लाख बीस हज़ार टन तक बढ़ाने के लिए एक नया वाष्पीकरण स्थापित करने का इरादा भी रखता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है इनका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क। अगर यहाँ पर आप देखें तो कंपनी ने इंडिया में, ये पॉइंट देखिएगा, कंपनी ने इंडिया में पूर्वी हिस्से में एक स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस के साथ सेल्स और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क स्थापित किया है। थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक इसने 11 रीजनल मार्केटिंग ऑफिसर ऑफिसेस और 468 स्टॉक पॉइंट्स के नेटवर्क के माध्यम से भारत के 14 राज्यों में उत्पादों का वितरण किया। इसके नेटवर्क में forty seven hundred sixty one dealers, sixty seven thousand one hundred fifty retailers शामिल हैं, जो थर्टी फर्स्ट थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक भारत में 50 लाख से अधिक किसानों की सेवा भी कर रहे हैं। ये सारे पॉइंट्स यहाँ पर नोट्स हैं, आप डिटेल्स चाहो तो उसको पढ़ सकते हो जिन भाइयों की हिंदी थोड़ी वीक है। अब यहाँ पर अगला पॉइंट आता है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेक्ट प्रोसेस। तो इसके अंदर अगर हम देखें तो फॉस्फेट्स रॉक को फॉस्फोरस बनाने के लिए प्रोसेस्ड किया जाता है, जो आमतौर पर फर्टिलाइजर्स में उपयोग किए जाने वाले तीन मुख्य पोषक तत्वों में से एक है। अन्य के जो दो हैं उसके अंदर नाइट्रोजन एंड पोटेशियम इत्यादि आते हैं। अगर हम भारत की बात करें तो भारत के पास फॉस्फेट्स का रिजर्व निग्लिजिबल है, यानी कि ना के बराबर है, जिसके लिए भारत को phosphate rock, phosphoric acid, sulphur ammonia and MOP, जिसको हम म्यूरेट ऑफ पोटास के नाम से जानते हैं, इसके लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहना होता है और वो इन सभी रॉ मटेरियल को मोरक्को, जॉर्डन, कतर और सऊदी अरबिया से इंपोर्ट करता है। हाल ही में कंपनी का आईपीओ हमें देखने को मिला था, जिसमें कंपनी ने आईपीओ के जरिए 1501 करोड़ रुपए जुटाए थे, जिनमें से 497 करोड़ ऑफर फॉर सेल के तौर पर और 1004 करोड़ फ्रेश इक्विटी इशू किया था, जिसका यूज कंपनी ने क्या किया, part financing the acquisition of the Goa facilities and repayment prepayment of certain of over borrowing, यानी जो भी इनके कर्जे थे थोड़े से उसको चुकाने के लिए कंपनी ने इन आईपीओ को लाया था। अगर हम कंपनी का करंट प्राइस देखते हैं तो अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जब मैं स्टूडियो को शूट कर रहा हूं क्योंकि मार्केट आवर्स है, फोर्टी सिक्स रुपीज़ नाइन्टी पैसे के ऊपर। आज स्टॉक में हमको करीब फोर्टी नाइन रुपीज़ एटी पैसे का हाई भी लगता हुआ देखने को मिला था, जिसके बाद कंपनी के स्टॉक में थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिला है और फोर्टी सिक्स सिक्सटी फाइव का लो भी बनाया है। अगर हम इनके ऊपर देखें तो कंपनी के ऊपर कोई भी रेड फ्लैग्स हमें देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कंपनी ना ही एसएम लिस्ट में है, ना ही जीएसएम लिस्ट में है और ना ही प्रमोटर के जो शेयर्स हैं वो गिरवी रखे रखे हुए हैं। ऐसी कोई समस्या हमें देखने को नहीं मिल रही है। की मैट्रिक्स देखें तो स्टॉक ट्रेड कर रहा है 9.54 के मल्टीपल पी पर। वहीं सेक्टर का पी क्या है 11.96, यानी अगर आप ऐसे ही देखें तो बाकियों के सेक्टर के कंपैरिजन में स्टॉक का जो वैल्यूएशन है काफ़ी रीजनेबल ट्रेड कर रहा है। वहीं सेक्टर का जो price to book value ratio है वो 2.57 का है, वहीं इस कंपनी का है 2.08। इस कंपनी को कवर करने का मकसद सिर्फ इतना ही है क्योंकि अभी हाल ही में मैंने 1 जुलाई को एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें prime minister mister Shri Narendra Modi ने फ़ोन पर बात की थी, किससे, Russian president mister Vladimir Putin से, जिसमें इन्होंने भारत का दौरा किया था दिसंबर 2021 में, जिसमें कुछ बायलैटरल ट्रेड को लेकर बात करी गई थी, जिसके अंदर आप यहाँ पर ये पॉइंट देख सकते हैं कि agriculture goods, fertilizers and pharma products could be encouraged further, यानी कि जो रशिया के जो प्रेसिडेंट्स हैं मिस्टर व्लादिमीर पुतिन, उनका कहना है कि जो रशिया यूक्रेन से जो वार जो का जो वार हुआ था उसके कारण कई सारी कंपनियों ने, यूएस जैसी कंपनियों ने और कई सारे अन्य कंपनियों ने रसिया से अपने बिजनेस को वाइंड अप किया था, जिसके कारण रसिया में इन प्रोडक्ट्स की शॉर्टेज रहने वाली है, जिसके ऊपर उन्होंने भारत या चाइना के ऊपर डिपेंड रहने वाला है। तो इस न्यूज़ से हो सकता है कि इन सभी सेक्टर्स में आपको आने वाले अपकमिंग ईयर्स मंथ्स में एक बिग मूव देखने को मिल सकता है, क्योंकि सरकार कोई ना कोई महत्वपूर्ण कदम ज़रूर उठाएगी, कोई ना कोई ऐसी स्कीम लाएगी कि वो इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर सके और रशिया के अंदर अपनी पकड़ को और भी मजबूत कर सके। तो इस स्टॉक को ज़रूर आप लोग अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि कंपनी के फाइनेंशियल भी मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। अगर हम बाकियों के जो इनके जो कंपटीटर हैं, यानी कि अगर इनके हम पीयर से इनकी तुलना करते हैं, तो यूपीएल ट्रेड कर रहा है 14.21 के मल्टीपल पी पर, coromandel International 19.13 के मल्टीपल पी पर, एंड वहीं पर Bayer crop Bayer crop science limited 36.19 के मल्टीपल पी पर ट्रेड कर रहा है। वहीं पर इन सभी का price to book value as compare to Paradeep phosphates के मुकाबले काफ़ी हाई पर ट्रेड कर रहा है। तो आप सभी को Paradeep Phosphates पर नज़र ज़रूर रखनी है। अब अगर हम इनका रिटर्न की बात करें तो जुलाई 21 से जुलाई 2022 का डेटा है, जिसके बीच में दोनों स्टॉक ने आसपास के रिटर्न ही बनाकर कर दिए हैं, यानी कि अभी तक इस सेक्टर में बूस्ट देखने को नहीं मिला है। तो अभी सिर्फ शुरुआत है। अगर यह सेक्टर चलना स्टार्ट हुआ तो यहाँ से मल्टीपल रिटर्न हमको दे सकता है और जो टारगेट हमको आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं वो 50, 60, 80 एंड 100 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं आने वाले एक साल के अंदर अंदर। अब अगर हम यहाँ पर इनके फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करें तो 2019, 20, 21 और 22 का डेटा है, तो जो भी वैल्यूएशन है वो थाउजेंड एंड करोड़ में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनी की सेल्स लगातार बढ़ रही है और उसके साथ ही साथ कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं उसमें भी हमको इजाफा होता हुआ देखने को मिल रहा है। अब अगर हम इनका एक पॉजिटिव पॉइंट्स और देखें तो कंपनी के पास जो फ्री कैश फ्लो है वो 1332 करोड़ रुपीस का देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर के पास 56% की होल्डिंग, म्यूचुअल फंड्स के पास 17.84% की, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास 4.28% की, फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 6.70 और अदर रिटेलर्स एंड जो अदर्स हैं उनके पास 15.08% की होल्डिंग हमें देखने को मिल रही है। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने अपनी होल्डिंग को मई मंथ से बढ़ाकर 5.94% से 6.70% का कर लिया है। म्यूचुअल फंड ने भी अपनी हिस्सेदारी को बढ़ाया है 15.79% से 17.84% से। अब आप सब समझ सकते हैं कि जिस तरह से mutual funds, D I Is, F I Is ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है और इस स्टॉक के प्रति विश्वास रखा है, तो ज़रूर आने वाले अपकमिंग मंथ्स में हमको इस स्टॉक के अंदर एक बहुत अच्छा मूव दिखे दिखाई दे सकता है। अगर यहाँ पर अगर आप बात करें इनके फॉरकास्ट एंड रेटिंग की, तो 100% एनालिस्ट की राय है कि आप इस स्टॉक को बाय कर कर चल सकते हो। डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, इस वीडियो को बनाने का मकसद बस इतना है कि आप लोगों को जो रिटेल निवेशक हैं उनको कुछ सिखा पाऊँ। और हमेशा कहता हूँ कि जब भी आप किसी स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करते हैं तो उस बिजनेस कंपनी के बिजनेस को जानना अति आवश्यक होता है। इसीलिए मेरा वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है। तो अगर आप लोगों को स्टॉक मार्केट में कुछ वैल्यू ऐड करनी है अपने जीवन में, कुछ करना है, तो उन्हीं स्टॉक्स को बाय करिए जिस स्टॉक्स को आप समझते हैं। आप अगर लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स हैं तो आप फंडामेंटल्स देखते हैं, अगर आप स्विंग ट्रेडर्स हैं तो आपको कंपनी के टेक्निकल्स पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आप लोग अपनी मेहनत की गाढ़ी कमाई किसी भी स्टॉक में लगाते हैं। तो ऐसे ही किसी के कहने पर कोई भी स्टॉक को बाय ना करें। सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूं, तो कृपया निवेश करने से पहले खुद की रिसर्च या अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह ज़रूर ले लें, क्योंकि इस कंपनी के जो भी पैरामीटर हैं, जो इन्होंने पास्ट परफॉर्म दिया है, उसके आधार पर हमने इसकी तुलना करी है और उसके अकॉर्डिंग ही हमने आपको जो टारगेट इस वीडियो में बताए हैं वो दिए गए हैं। तो एक बार ज़रूर अपनी खुद की रिसर्च ज़रूर कर लीजिएगा और एजुकेशन पर्पज़ से आप खुद स्वयं से कर सकते हैं कि कैसे किसी भी स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने के लिए क्या-क्या पैरामीटर्स होते हैं और क्या-क्या वो बातें होती हैं जिनको हमको ध्यान में रखना होता है। तो ज़रूर आप लोग इस चीज़ को नॉलेज में रखिएगा। इसी तरह के क्वालिटी कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि इस तरह के क्वालिटी कंटेंट बनाने के लिए हमें और हमारी टीम को काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी होती है, क्योंकि आपके लाइक, आपके शेयर्स, आपके कमेंट से हमें और हमारी टीम को काफ़ी इंस्पिरेशन मिलती है और हम इसी तरह से जो नॉलेजेबल वीडियोस है, नॉलेजेबल फंडामेंटल एनालिसिस हैं, समय समय पर आप सभी के लिए लाते रहेंगे अगर आप लोगों ने हमारा साथ दिया तो। तो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।